हाई एवरिवन वेलकम बैक टू पैशनेट होम आज के विडियो में पूरी वाले आलो मटर की रेसिपी बताऊंगी ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी है और जल्दी से बन भी जाता है इसके लिए मैंने लिया है पांच मिडियम साइज के आलो उसको धो के हाफ करके मैंने बॉ मैंने एक बड़ा प्याज एक मेडियम साइज टमेटे को चौप कर लिया है दो हरी मिर्च और हाफ इंच अद्रक के टुकड़े को मैंने ग्रेट कर लिया है सबसे पहले कड़ाई में दो टेबल स्पुन मस्टर्ड ओयल डालेंगे आप चाहें तो रिफाइंड ओयल भी ले सकते हैं ओयल गरम होने के बाद उसमें हाफ टी स्पुन सर्सों और हाफ टी स्पुन जीरा डालेंगे जीरा थोड़ा से चटकने के बाद हम उसमें ग्रेट किये गए अद्रुप को डालेंगे फिर हरी मिर्च डालेंगे और उसके बाद कटे हुए प्याज को भी डाल देंगे आज को थोड़ी देर फ्राय करने के बाद हम उसमें उबले हुए आलू को डालेंगे और उसमें स्वाद अनुसर नमक और एक टीस्पून हल्दी डाल कर अच्छे से मिला लेंगे आलू को 5-10 मिनिट के लिए फ्राय करेंगे और मैंने कर्ची से कड़ाई में ही आलू को थोड़ा सा छोटा पीस कर लिया है इससे ग्रेवी थोड़ी सी थिक बनती है फिर आलू में कटे हुए टमाटर डालेंगे और 2 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और 1 टीस्पून मीट मसला डाल कर एक मिनिट के लिए फ्राय कर लेंगे फ्राय करने के बाद हम उसमें मटर डालेंगे मैंने फ्रोजिन मटर लिया है आप चाहें तो नॉर्मल मटर ले सकते हैं मटर डालने के बाद फिर इसको एक डो मिनिट के लिए फ्राय कर लेंगे अच्छे से फ्राई करने के बाद हम उसमें दो गलास पानी डालेंगे पांच-दस मिनिट के बाद जब ग्रेवी थिक हो जाए तो उसके उपर से दालचिनी का पाउडर डालकर हम मिला लेंगे और गर्मा गरम पूरी के साथ, पूरी और पराठे के साथ सर्फ करेंगे आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलेगा